नमस्कार, VKB News के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। मुंबई के संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के आसपास के इलाकों में दहशत है। हमलावर तेंदुए की तलाश जारी है। उधर भाजपा ने नांदेड़ की देगलूर सीट के उपचुनाव के लिए शिवसेना के पूर्व विधायक सुभाष साबने को उम्मीदवारी देकर चौंका दिया है। चौंकाया कोरोना ने भी है। अहमदनगर जिले के इकसठ गांव में 10 से अधिक कोरोना मरीज मिलने के बाद इन गांव में फिर से 10 दिन का लॉकडाउन लगाने की घोषणा की गई है। इसी बीच पुणे जिले में दोनों डोज ले चुके शून्य दशमलव पच्चीस प्रतिशत लोग कोरोना संक्रमित हुए हैं। आंकड़े बताते हैं कि नागरिकों में लापरवाही बढ़ रही है। इसके विपरीत सिंगल डोज लेने के बाद संक्रमण का रेट कम है। बात राजनीति की करें तो महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने यूपी के लखीमपुर खीरी मामले की निंदा की है। उन्होंने बताया कि कांग्रेस महाराष्ट्र भर में किसानों को रौंदने वाली बीजेपी के खिलाफ सोमवार को आंदोलन कर रही है, क्योंकि बीजेपी तालिबानी सोच देश में ला रही है। प्रदेश की ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
मुंबई के संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के आसपास इंसानों पर लगातार हो रहे वन्य जीव के हमले के मामले में अभी भी हमलावर तेंदुए की तलाश जारी है। इसके लिए 25 ट्रैप कैमरा और 4 पिंजरे लगाए गए हैं। इन पिंजरों में बकरे रखे गए हैं। इस बीच शुक्रवार को पकड़े गए तेंदुए के डीएनए सैंपल जांच के लिए प्रयोगशाला भेजे गए। जांच रिपोर्ट से साफ हो सकेगा कि पिछले एक पखवाड़े के दौरान लोगों पर लगातार हमले कर रहा तेंदुआ यही है अथवा दूसरा। वैसे अधिकारियों को शक है कि इंसानों पर हमला कर रहा तेंदुए पकड़े गए तेंदुए की जुड़वा है। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के वन अधिकारी डीबी देसले ने बताया कि 2 सितंबर से अब तक मुंबई में तेंदुआ हमले की 4 घटनाएं सामने आई हैं, जिसमें कई लोग जख्मी हुए हैं। शुक्रवार को हमने 1-2 साल की मादा तेंदुए को पकड़ा है, जबकि अभी उसके जुड़वा की हमें तलाश है। पकड़े गए तेंदुए को हल्की चोट लगी है, जिसका इलाज किया जा रहा है। इलाज के बाद तेंदुए को फिर सुरक्षित इलाके में छोड़ दिया जाएगा। बता दें कि गत 31 अगस्त के आरे इलाके में 7 लोग तेंदुए के हमले का शिकार हो चुके हैं। विसावा वर्कर्स कॉलोनी में तेंदुए ने घर के बाहर बैठी एक 55 वर्षीय महिला पर हमला कर दिया था। भाजपा ने महाराष्ट्र विधानसभा की एक सीट पर होने वाले उपचुनाव में उम्मीदवारी के लिए एक बार फिर से शिवसेना के नेता पर दांव लगाया है। भाजपा ने नांदेड़ की देगलूर सीट के उपचुनाव के लिए शिवसेना के पूर्व विधायक सुभाष साबने को उम्मीदवारी दी है। साबने फिलहाल भाजपा के सदस्य नहीं हैं। वे सोमवार को नांदेड़ में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल की मौजूदगी में भाजपा में प्रवेश करेंगे। साबने साल 2014 के विधानसभा चुनाव में देगलूर सीट से चुनाव जीते थे, जबकि साल 2019 के विधानसभा चुनाव में उन्हें कांग्रेस के उम्मीदवार राव साहब अंतापुरकर से हार का सामना करना पड़ा था। अंतापुरकर का बीते 9 अप्रैल को निधन होने के चलते देगलूर सीट पर उपचुनाव घोषित हुआ है। साबने ने कहा कि मेरी शिवसेना से कोई नाराजगी नहीं है। मेरी नाराजगी प्रदेश के सार्वजनिक निर्माण कार्य मंत्री तथा नांदेड़ के पालक मंत्री अशोक चौहान से है। दूसरी तरफ चौहान ने कहा कि मेरा साबने से संबंध क्या है, मैं कांग्रेस में हूं और वे शिवसेना के नेता रहे हैं। साबने खुद को शिवसेना का निष्ठावान कार्यकर्ता कहते थे। शिवसेना छोड़ते समय उन्हें अपनी भूमिका स्पष्ट करनी चाहिए। इसके पहले भाजपा ने सोलापुर की पंढरपुर सीट पर हुए उपचुनाव में शिवसेना से साल 2014 के विधानसभा चुनाव लड़ने वाले समाधान आवताड़े को टिकट दिया था। महाविकास आघाड़ी के तीन दल होने के बावजूद भाजपा उम्मीदवार आवताड़े पंढरपुर उपचुनाव में विजयी हुए थे। भाजपा अब यही सफल फॉर्मूले को देगलूर उपचुनाव के लिए अपनाना चाहती है। अहमदनगर जिले के इकसठ गांवों में 10 से अधिक कोरोना मरीज मिलने के बाद इन गांवों में फिर से 10 दिन का लॉकडाउन लगाने की घोषणा की गई है। इनमें सबसे अधिक 24 गांव संगमनेर तालुका में है। इस संबंध में जिलाधिकारी डॉक्टर राजेंद्र भोसले ने रविवार को आदेश जारी किया। जिले में फिलहाल मरीजों की संख्या 500 से 800 के बीच है। जिले में कोरोना पॉजिटिविटी रेट 5% से अधिक है। जिन गांवों में 20 से अधिक मरीज उपचार करा रहे हैं, ऐसे गांवों में कंटेनमेंट जोन घोषित करने, गांवबंदी करने, कोरोना नियमों का पालन कराने, 100% वैक्सीनेशन कराना था। इसे लेकर गांव से संबंधित क्षेत्रों में प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया गया था, लेकिन इस पर किसी तरह अमल किया गया यह नजर नहीं आ रहा है। अब 4 अक्टूबर से 13 अक्टूबर के बीच इकसठ गांव में सारे कामकाज बंद रहेंगे। जिन क्षेत्रों में ज्यादा मरीज है, ऐसे क्षेत्रों में कंटेनमेंट जोन घोषित किया जाएगा। गांव में किसी के आने और गांव से किसी के बाहर जाने पर प्रतिबंध रहेगा। अत्यावश्यक सेवा को छोड़कर सभी दुकानें, वस्तु बिक्री सेवा बंद रहेगी। 5 से अधिक लोगों के एक जगह जमा होने पर प्रतिबंध रहेगा। कृषि माल को छोड़कर अन्य वाहनों के गांव में प्रवेश पर रोक लगा दिया गया है। पुणे जिले में दोनों डोज ले चुके शून्य दशमलव पच्चीस प्रतिशत लोग कोरोना संक्रमित हुए हैं। आंकड़े बताते हैं कि नागरिकों में लापरवाही बढ़ रही है। इसके विपरीत सिंगल डोज लेने के बाद संक्रमण का रेट कम है। इसलिए मास्क, सामाजिक दूरी और बार-बार हाथ धोने के तीन सूत्रों का सख्ती से पालन करें, तभी आप खुद को और अपने संपर्क में आने वालों को सुरक्षित रख सकते हैं। पुणे में प्रशासन ने एहतियाती कदम उठाने का आह्वान किया है। प्रशासन का कहना है कि हमने कोरोना की पहली और दूसरी लहर की भयावहता का अनुभव किया है। तीसरी लहर का खतरा अभी टला नहीं है। इसे रोकने के लिए अभी हमारे पास टीकाकरण ही एकमात्र विकल्प है। कोरोना मामलों की घटती संख्या के साथ सब कुछ पहले की तरह शुरू हो चुका है। दशहरा और दीपावली जैसे त्योहार आने वाले हैं। ऐसे में स्कूल और कॉलेज भी शुरू किए जा रहे हैं, लेकिन मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ठीक ढंग से नहीं हो रहा है। यही कारण है कि मामले बढ़ने के साथ ही लोगों में दहशत बढ़ रही है।
पुणे के जिलाधिकारी ने कहा कि विशेष सतर्कता बरते, कोरोना पीड़ित दूसरों के लिए खतरा न पैदा करे। संपर्क में आने वाले लोग कोरोना से संक्रमित हो सकते हैं, इसलिए दोनों डोज लेने के बाद भी मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पूरी तरह पालन करें। महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा है कि हम लखीमपुर खीरी मामले की निंदा करते हैं। कांग्रेस महाराष्ट्र भर में किसानों को रौंदने वाली बीजेपी के खिलाफ सोमवार को आंदोलन कर रही है। बीजेपी तालिबानी सोच देश में ला रही है। प्रियंका गांधी को रोका जा रहा है, हम उसकी भी निंदा करते हैं। जरूरत पड़ी तो कांग्रेस देश भर में जेल भरो आंदोलन भी छेड़ेगी। बता दें कि लखीमपुर जिला मुख्यालय से करीब 75 किलोमीटर दूर नेपाल की सीमा से सटे तिकुनिया गांव में हुई हिंसा और आगजनी में अब तक 9 लोगों की मौत हो चुकी है। पुलिस ने 2 एफआईआर दर्ज की है। गृह उपर मुख्य सचिव अवनीश अवस्थी ने बताया कि इस मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के पुत्र आशीष मिश्रा सहित कई अन्य अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। उन्होंने कहा कि अभी एफआईआर की कॉपी उपलब्ध नहीं हुई है, इसलिए किन-किन धाराओं में मामला दर्ज हुआ है इस बारे में जानकारी नहीं है। इस बीच लखीमपुर खीरी में हुई हिंसा को लेकर बीजेपी सांसद वरुण गांधी ने खेद जताया है।
यूपी के लखीमपुर में रविवार को दो मंत्रियों के दौरे को लेकर भड़की हिंसा को लेकर बवाल मच गया है। विपक्षी नेता पीड़ित किसानों से मुलाकात करने पर आमादा है तो प्रशासन उनकी गतिविधियों को लेकर सतर्क है। इस बीच केंद्रीय वन राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने कहा कि वनग्राम पुनर्वास योजना के तहत जिन गांवों को जंगल से विस्थापित किया जाएगा उन्हें 10 लाख की जगह 15 लाख रुपया प्रति परिवार मुआवजा दिया जाएगा। उधर पंजाब कांग्रेस के प्रधान पद से इस्तीफा देकर नाराज नवजोत सिंह सिद्धू मझधार में फंस गए हैं। छह दिन बीत गए लेकिन उन्हें कांग्रेस हाईकमान ने नहीं मनाया। परेशानी मुंद्रा अडानी बंदरगाह से 15 सितंबर को पकड़ी गई 3000 किलो ड्रग्स को लेकर भी है। अधिकारियों को डर है कि अफगानिस्तान में तालिबान राज के बाद भारतीय उपमहाद्वीप में ड्रग्स की सप्लाई बढ़ेगी। पेंडोरा पेपर्स के नाम से लीक हुए लाखों दस्तावेजों में मशहूर पूर्व क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर का नाम भी शामिल है। इसे लेकर मामला गर्माता नजर आ रहा है। देश भर की ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
यूपी के लखीमपुर में रविवार को दो मंत्रियों के दौरे को लेकर भड़की हिंसा में आठ लोगों की मौत हो गई है। इनमें चार किसान हैं। बीजेपी नेताओं की गाड़ी से कुचलकर चार किसान मरे, जबकि कार सवार तीन बीजेपी नेताओं और ड्राइवर को प्रदर्शन कर रहे किसानों ने पीट पीट कर मार डाला। इस मामले में केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा सहित चौदह लोगों के विरुद्ध हत्या, आपराधिक साजिश और बलवा समेत कई धाराओं में एफआईआर दर्ज कर ली गई है। दरअसल रविवार को केंद्रीय मंत्री और खीरी से सांसद अजय मिश्र टेनी के गांव बनबीरपुर में एक दंगल प्रतियोगिता का आयोजन था। लखीमपुर दौरे पर आए डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को इसमें बतौर मुख्य अतिथि बुलाया गया था। खबर सुनते ही भारी संख्या में जिले के किसान तिकुनिया बनबीरपुर मोड़ पर जमा हो गए। उनकी तैयारी डिप्टी सीएम के काफिले के सामने प्रदर्शन करने और काले झंडे दिखाने की थी। उसी समय बीजेपी नेताओं की दो एसयूवी उधर से गुजरी और प्रदर्शन कर रहे किसानों पर चढ़ गई। अब इस मामले ने तूल पकड़ लिया है। विपक्षी दल के कई नेता किसानों और पीड़ित परिवारों से मिलने की कोशिश कर रहे हैं। इस बीच किसानों से मिलने के लिए आधी रात को रवाना हुई कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी को उत्तर प्रदेश के सीतापुर में पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव, पूर्व कैबिनेट मंत्री शिवपाल यादव समेत कई नेता हिरासत में लिए गए हैं। शिवपाल तो घर में नजरबंद किए गए थे, मगर वह दीवार फांदकर भाग निकले। बाद में उन्हें भी हिरासत में ले लिया गया। वहीं प्रशासन ने छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और पंजाब के उप मुख्यमंत्री सुखजिंदर एस रंधावा को एयरपोर्ट पर उतरने की इजाज़त नहीं देने की बात कही है। केंद्रीय वन राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने कहा कि वनग्राम पुनर्वास योजना के तहत जिन गांवों को जंगल से विस्थापित किया जाएगा, उन्हें 10 लाख की जगह 15 लाख रुपया प्रति परिवार मुआवजा दिया जाएगा। फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट में इसके लिए संशोधन करने जा रहे हैं। उन्होंने वन्यजीव संरक्षण के लिए कार्य करते हुए मारे जाने वाले वनकर्मियों को भी राष्ट्रपति पुरस्कार दिए जाने की सिफारिश की बात कही। इसे बड़ी राहत के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार देश का एक चौथाई हिस्सा वनों से आच्छादित है। कुल वनों में से 90 प्रतिशत सरकार की संपत्ति है। वनों में रहने वालों की कुल संख्या करीब 10 करोड़ है और इनमें से करीब पाँच दशमलव चालीस करोड़ आदिवासी है। अधिकांश वन कम कृषि उत्पादकता वाले शुष्क क्षेत्रों में स्थित है। इसका 78 प्रतिशत हिस्सा एक सौ सतासी आदिवासी और पहाड़ी जिलों में स्थित है। हमारे यहाँ वनों एवं वन्य जीवों के संरक्षण की लंबी परंपरा रही है। कार्बेट नेशनल पार्क पहुंचे केंद्रीय राज्य मंत्री चौबे ने कहा कि अभी कार्बेट पार्क में तीन लाख पर्यटक आते हैं। ढेला जोन में रेस्क्यू सेंटर के समीप ही टाइगर सफारी बन जाने पर यहाँ दस लाख पर्यटकों को लाने के प्रयास किए जाएंगे। नगर वन योजना के तहत सरकार स्कूलों में नर्सरी लगाने के लिए एक लाख रुपया भी केंद्र सरकार देगी। इस दौरान प्रदेश के वन मंत्री डॉक्टर हरक सिंह रावत ने कहा कि केंद्र सरकार के स्तर पर विकास कार्यों में वन अधिनियम की जटिलताओं को कम किए जाने की जरूरत है। पंजाब कांग्रेस के प्रधान पद से इस्तीफा देकर नाराज नवजोत सिंह सिद्धू मझधार में फंस गए हैं। छह दिन बीत गए, लेकिन उन्हें कांग्रेस हाईकमान ने नहीं मनाया। सूत्रों की माने तो पार्टी आलाकमान सिद्धू के रवैये से बेहद नाराज है और यही कारण है कि अब तक दोनों पक्ष में कोई बातचीत नहीं हुई है। माना जा रहा है कि पार्टी सिद्धू को नहीं मनाएगी। रणनीतिकार मानते हैं कि ऐसा करने से पार्टी में गलत संदेश जाएगा कि व्यक्ति पार्टी से बड़ा कैसे हो सकता है। कांग्रेस शीर्ष नेतृत्व इसे फार्मूले पर उन्हें समय देता जा रहा है। उधर मुख्यमंत्री चरणजीत चन्नी भी हर मौके पर खरी खरी सुना रहे। स्पष्ट लग रहा है कि सिद्धू अब इस्तीफा वापस लेने के लिए मजबूर होते जा रहे हैं। हालांकि सिद्धू अभी भी नई सरकार पर हमला कर रहे हैं। यह बात अलग है कि उनकी इन बातों को अब कांग्रेस हाईकमान तरजीह नहीं दे रहा है। इसलिए सिद्धू रविवार को पंजाब कांग्रेस के पूर्व प्रधान लाल सिंह और समाना से उनके विधायक बेटे काका राजिंदर सिंह से मिले। उनके जरिए बीच का रास्ता निकालने की कोशिश हो सकती है। अंदर की बात शुरू से यही कही जा रही है कि दरअसल सिद्धू अगले साल पंजाब विधानसभा चुनाव उनकी अगुवाई में लड़ने और उनके सीएम चेहरे के बारे में स्पष्ट घोषणा चाहते हैं, लेकिन हाईकमान इसके लिए राजी नहीं है। सिद्धू के लिए दूसरा राजनीतिक दरवाजा भी नहीं खुला है, इसलिए उनके तेवर ठंडे पड़ने लगे हैं।
मुंद्रा अडानी बंदरगाह से 15 सितंबर को पकड़ी गई 3000 किलो ड्रग्स ने अधिकारियों की चिंता बढ़ा दी है। अधिकारियों को डर है कि अफगानिस्तान में तालिबान राज के बाद भारतीय उपमहाद्वीप में ड्रग्स की सप्लाई बढ़ेगी और इससे नया संकट पैदा हो जाएगा। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि ड्रग्स की इतनी बड़ी खेप पकड़े जाने और ड्रग्स नेटवर्क का भंडाफोड़ होने के बाद भारत सरकार इसकी जांच एनआईए को सौंप सकती है। वहीं इस मामले में राजस्व खुफिया निदेशालय ने नया खुलासा किया है। निदेशालय के अधिकारियों ने बताया कि 9 जून को कच्छ बंदरगाह पर एक ड्रग रनर्स ड्राई रन किया गया था। इस ड्राई रन से मिले साक्ष्यों के आधार पर डीआरआई ने आईबी, रॉ व एनआईए जैसी सुरक्षा एजेंसियों की मदद से मुंद्रा बंदरगाह पर इतनी बड़ी कार्रवाई की और अफगान नागरिकों द्वारा भारत में फैलाए गए ड्रग नेटवर्क का भंडाफोड़ किया। मुंद्रा बंदरगाह पर हुई कार्रवाई के तार राजधानी दिल्ली से भी जुड़ रहे हैं। इसके बाद दिल्ली पुलिस ने भी स्पेशल सेल का गठन कर दिया है। इसमें तीन नए डीसीपी की तैनाती की गई है। यह ड्रग टेरर अंडरवर्ल्ड यूनिट केंद्रीय एजेंसियों के साथ काम करते हुए ड्रग चेन का पता लगाएगी। बता दें कि दिल्ली में पहले से ही नाइजीरियन व अफगानी नागरिक पहले से ड्रग सप्लायर के रूप में सक्रिय है। एनसीबी के अधिकारियों का कहना है कि तालिबान द्वारा अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद भारतीय उपमहाद्वीप में ड्रग संकट पैदा हो रहा है। पेंडोरा पेपर्स के नाम से लीक हुए लाखों दस्तावेजों ने भारत सहित इक्यानवे देशों और क्षेत्रों में वर्तमान और पूर्व विश्व नेताओं, राजनेताओं और सार्वजनिक अधिकारियों के वित्तीय रहस्य को उजागर करने का दावा किया है। सबसे खास बात यह है कि इन दस्तावेजों में मशहूर पूर्व क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर का नाम भी शामिल है। इसके अलावा भारत के छह और पाकिस्तान के सात नेताओं के नाम भी शामिल है। International consortium of investigative journalist ने अपनी कथित रिपोर्ट्स में दावा किया है कि तेंदुलकर के पास विदेशों में संपत्ति है। रिपोर्ट में कहा गया कि गुप्त दस्तावेजों से अपतटीय संपत्तियों से जुड़े लोगों में भारत के cricket superstar Sachin Tendulkar, pop संगीत शकीरा, सुपर मॉडल क्लाउडिया शिफर और एक इतालवी डकैत शामिल है, जिन्हें ले द फैट वन के नाम से जाना जाता है। इधर तेंदुलकर के वकील ने कहा कि क्रिकेट खिलाड़ी का निवेश वैध है और कर अधिकारियों को घोषित कर दिया गया है। शकीरा के वकील ने कहा कि गायिका ने अपनी कंपनियों की घोषणा की है। वहीं शिपर के प्रतिनिधियों ने कहा कि सुपर मॉडल यूके में अपने करों का सही भुगतान करती है। गुप्त दस्तावेजों के आईसीआईजे विश्लेषण ने देश के नेताओं, कैबिनेट मंत्रियों, राजदूतों और अन्य सहित 336 उच्च स्तरीय राजनेताओं और सार्वजनिक अधिकारियों से जुड़े अपतटीय आश्रयों में नौ सौ छप्पन कंपनियों की पहचान की है।
चीन की सेना ने अमेरिका को सीधी चुनौती दी है। तीन दिन में तिरानवे फाइटर जेट ताइवान के हवाई क्षेत्र में भेजकर उसने इरादे जता दिए हैं। उधर अफगानिस्तान में अमेरिका का सैन्य किला रहे बगराम एयरबेस पर तालिबान के कब्जे के बाद पहली बार सैन्य विमान उतरते देखे गए हैं। बताया जा रहा है कि ये चीनी सेना के विमान हो सकते हैं। इस तरह चीन दोनों मोर्चे पर हावी दिख रहा है। इस बीच पेंडोरा पेपर्स में करीब 700 पाकिस्तानियों के साथ इमरान खान के करीबियों के नाम आने से देश में हंगामा मच गया है। इनकी संपत्तियां विदेशों में मुखौटा कंपनियों की शक्ल में होने का आरोप है।
अफगानिस्तान में तालिबान आतंकियों और ताजिकिस्तान के बीच तनाव बढ़ता ही जा रहा है। मामला तब और भड़का जब ताजिक बलों ने पिछले हफ्ते अफगानिस्तान की सीमा से लगे क्षेत्रों में परेड आयोजित की और तालिबान ने अफगानिस्तान के पूर्वोत्तर पड़ोसी के साथ सीमा पर हजारों लड़ाकों को भेजा। इस बीच जापान की संसद ने पूर्व विदेश मंत्री फूमियो किशिदा को देश का नया प्रधानमंत्री चुना। किशिदा पर आसन्न राष्ट्रीय चुनाव से पहले कोरोना वायरस वैश्विक महामारी और चीन और रूस जैसे खतरों से तेजी से निपटने की चुनौती है। दुनिया भर की ताज़ा तरीन इन पांच खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। चीन की सेना ने अमेरिकी चेतावनी को दरकिनार करते हुए ताइवान के खिलाफ अपने शक्ति प्रदर्शन को जारी रखा है। चीन की सेना पीएलए ने तीन दिन में तिरानवे फाइटर जेट ताइवान के हवाई क्षेत्र में भेजे हैं। माना जा रहा है कि चीनी विमानों में ताइवान के बहाने अमेरिका को अपनी सैन्य ताकत का एहसास कराया है, जो इस इलाके में उसका सबसे बड़ा सहयोगी है। इस बीच ताइवान ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए चीनी विमानों को खदेड़ने के लिए अपने फाइटर जेट भेजे हैं और मिसाइलों को तैनात किया है। ताइवान के रक्षा मंत्रालय ने कहा कि गत एक अक्टूबर से चीनी वायुसेना लगातार ताइवानी हवाई रक्षा क्षेत्र में बिना अनुमति के घुसपैठ कर रही है। अब तक तिरानवे विमान मात्र तीन दिन के अंदर घुसपैठ कर चुके हैं। हालांकि चीन ने अभी इस मामले पर कोई बयान नहीं दिया है, मगर अमेरिका ने चीनी विमानों की घुसपैठ पर चिंता जताते हुए स्वशासित द्वीप के नजदीक इसे भड़काने वाली सैन्य गतिविधि करार दिया है। अमेरिकी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता नेड प्राइस द्वारा जारी बयान में ताइवान के नजदीक चीन की सैन्य गतिविधि को लेकर चेतावनी देते हुए कहा गया है कि वह गलत आकलन कर रहा है और क्षेत्रीय शांति व स्थिरता को कमतर कर रहा है। हम बीजिंग से अपील करते हैं कि वह ताइवान पर सैन्य, कूटनीतिक और आर्थिक दबाव और दंडात्मक कार्रवाई रोके। बयान में ये भी कहा गया है कि अमेरिका ताइवान का सबसे बड़ा हथियार आपूर्ति करता है और वहां की सरकार की पर्याप्त आत्मरक्षा क्षमता के लिए मदद करना जारी रखेगा। अफगानिस्तान में अमेरिका का सैन्य किला रहे बगराम एयरबेस पर तालिबान के कब्जे के बाद पहली बार सैन्य विमान उतरते देखे गए हैं। बताया जा रहा है कि ये चीनी सेना के विमान हो सकते हैं। कई सूत्रों के हवाले से दावा किया गया है कि तालिबान के पास इतनी क्षमता नहीं है कि वह बगराम की लाइट चालू कर दे और वहां से सैन्य विमान उतर सके या उड़ान भर सके। ध्यान रहे कि घटनाक्रम ऐसे समय पर हुआ है जब चीनी मामलों के विशेषज्ञ यून सुन ने कहा कि अमेरिका की वापसी के बाद अब चीन बगराम एयरबेस पर कब्जे का बहुत ज्यादा इच्छुक हो सकता है। इससे पहले दावा किया गया था कि चीन तालिबान के साथ रिश्तों को मजबूत करने के लिए अपने सैनिकों को भेजने पर विचार कर रहा है। इससे पहले जुलाई में अमेरिकी सैनिकों की वापसी के बाद पहली बार बगराम एयरबेस की लाइट्स को फिर से जला दिया गया था। ये सैन्य अड्डा राजधानी काबुल से मात्र एक घंटे की दूरी पर है। इस पर करीब 20 साल तक अमेरिकी सेना का कब्जा रहा।
रिपोर्ट के मुताबिक चीन सैन्यकर्मी और आर्थिक विकास के लिए जरूरी अधिकारियों को बगराम एयरबेस पर भेजना चाहता है। चीन ने अपने बेल्ट एंड रोड परियोजना के लिए एक अध्ययन भी कराया है। इससे पहले अमेरिका के वरिष्ठ राजनयिक और संयुक्त राष्ट्र में अमेरिका के पूर्व दूत निक्की हेली ने भी आगाह किया था कि चीन युद्धग्रस्त देश में बगराम वायुसेना अड्डे पर कब्जा जमाने की कोशिश कर सकता है। वह भारत के खिलाफ मजबूत स्थिति हासिल करने के लिए पाकिस्तान का इस्तेमाल भी कर सकता है। करीब पाँच साल पहले पनामा पेपर लीक में दुनिया भर की कई हस्तियों के नाम टैक्स चोरी के मामले में सामने आए थे। इसके करीब दो साल बाद पाकिस्तान के लेजेंडरी क्रिकेटर इमरान खान बड़े-बड़े वादे करके सत्ता में भी आ गए। उन्होंने नया पाकिस्तान बनाने का सपना दिखाया था। ये सपना तो पूरा हुआ नहीं, उनके करीबियों के अच्छे दिन जरूर आ गए हैं। अब सामने एक पेंडोरा पेपर्स में करीब 700 पाकिस्तानियों के साथ इमरान खान के करीबियों के नाम भी शामिल हैं, जिनकी संपत्तियां विदेशों में मुखौटा कंपनियों की शक्ल में होने का आरोप है। एक रिपोर्ट के मुताबिक देश के वित्त मंत्री शौकत तारीन, जल संसाधन मंत्री मुनिस इलाही, सीनेटर फैसल वावडा, इशक डार के बेटे पीपीपी के शारजिल मेमन, उद्योग और उत्पादन मंत्री खुसरो बख्तियार का परिवार, पीटीआई नेता अब्दुल अलीम खान इसमें सबसे प्रमुख है। रिपोर्ट सामने आने के बाद इमरान खान का दावा है कि जिन लोगों का नाम नई लिस्ट में आया है उनकी जांच की जाएगी और दोषी पाने पर उचित कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से अपील की है कि इस मुद्दे को भी जलवायु परिवर्तन की तरह ही गंभीरता से लिया जाए। अफगानिस्तान में तालिबान आतंकियों और ताजिकिस्तान के बीच तनाव बढ़ता ही जा रहा है। मामला तब और भड़का जब ताजिक बलों ने पिछले हफ्ते अफगानिस्तान की सीमा से लगे क्षेत्रों में परेड आयोजित की और तालिबान ने अफगानिस्तान के पूर्वोत्तर पड़ोसी के साथ सीमा पर हजारों लड़ाकों को भेजा। आत्मघाती बम हमलावरों को ताजिकिस्तान की सीमा पर तैनात किया गया है। ताजिकिस्तान और तालिबान के बीच बढ़ते तनाव से पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान टेंशन में आ गए हैं। इमरान को डर सता रहा है कि अगर तालिबान और ताजिकिस्तान के बीच विवाद बढ़ता है तो इसमें रूस हस्तक्षेप करेगा और उनका खेल बिगड़ जाएगा। उन्होंने तनाव कम करने के लिए ताजिक राष्ट्रपति से बात की है। इस बीच तालिबान का विरोध करने वाले अधिकांश समूहों ने ताजिकिस्तान में शरण ली है। दूसरी तरफ तालिबानी आतंकियों ने आत्मघाती बम हमलावरों की खतरनाक बटालियन बनाई है, जिसे अफगानिस्तान से लगती ताजिकिस्तान और चीन की सीमा पर तैनात किया जाएगा। इन हमलावरों को खासतौर पर बदख्शान प्रांत में तैनात किया जाएगा। बदख्शान प्रांत के उप गवर्नर मुल्ला निसार अहमद अहमदी ने देश के पूर्वोत्तर इलाके में इस बटालियन को बनाए जाने के बारे में जानकारी दी। जापान की संसद ने पूर्व विदेश मंत्री फूमियो किशिदा को देश का नया प्रधानमंत्री चुना। किशिदा पर आसन्न राष्ट्रीय चुनाव से पहले कोरोना वायरस वैश्विक महामारी और चीन और रूस जैसे खतरों से तेजी से निपटने की चुनौती है। किशिदा ने योशिहिदे सुगा का स्थान लिया है। सुगा और उनकी कैबिनेट ने दिन की शुरुआत में इस्तीफा दे दिया था।
कोरोना वायरस वैश्विक महामारी से निपटने के तरीकों और संक्रमण के बावजूद ओलंपिक खेलों के आयोजन पर अड़े रहने की वजह से लोकप्रियता में कमी आने के कारण सुगा ने केवल एक साल पद पर रहने के बाद ही इस्तीफा दे दिया था। जापान के पूर्व विदेश मंत्री किशिदा ने सत्तारूढ़ लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता पद का चुनाव पिछले सप्ताह जीत लिया था। किशिदा ने पार्टी के नेता पद के मुकाबले में लोकप्रिय टीकाकरण मंत्री तारो कोनो को हराया था। किशिदा को एक शांत उदारवादी के रूप में जाना जाता था, लेकिन जाहिर तौर पर पार्टी में प्रभावशाली रूढ़िवादियों का समर्थन हासिल करने के लिए उन्होंने आक्रामक नेता की छवि बनाई। जापानी मीडिया ने बताया कि सुगा की 20 सदस्यीय कैबिनेट के दो सदस्यों को छोड़कर शेष सभी के स्थान पर नए नेताओं को जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। अधिकतर पदों पर उन नेताओं को जिम्मेदारी सौंपी जाएगी जिन्होंने पार्टी में हुए चुनाव में किशिदा को समर्थन दिया था। कैबिनेट में केवल तीन महिला नेता शामिल होगी। तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।